बिस्मिल्ला रह्मान रहीम असलाम लेकुम यू आर लिसनिंग टूम असलीम इफ लाइक मैं वर्क प्ले स्क्राइब मैं चैनल शेरिंग वीडियो इथ फ्रेंड्स बाइ लेविए कमेंट्स एंड नाओ लेट्स मोग तो आवर टोपिक आज हमने डेटा कम्यूनिकेशन को जो मुख्ति लिखें के टेकरीज में डिवाइड होता है यहां पर देख्यां आपके जो पोलर सीद़ल है वह बीसिकली के टेगोरी में डिवाईड हो जाता है NRZ, non return to zero, return to zero और by phase ठीक है, तो ये 3 categories में polar signal वो divide होता इससे पहले lecture में हमने study किया था वो हमने unipolar study किया इसके signal graph से हमने वज़ात की दी कि जो unipolar signal होता है वो कैसे flow करता तो अब हमने polar study करना है तो इसकी जो categories है जो इन में ये divide होता है यहां पर भी NRZ जो है यह भी कुछ categories में divide होता है signal तो वो मैं आपको दिखाता हूँ कौन कौन से हो सकती है तो आप यहां पर देखें के NRZ signal जो है वो NRZ L NRZ I यह टू categories में divide हो रहा है जो NRZ है, polar जो signal है वो divide होता है थरी categories में NRZ, RZ और by phase तो जो NRZ है यह NRZ L और NRZ I में divide होता है तो इसी तरह हम बोलते है non return to zero level non return to zero inverse ठीक है तो यह divide हो जाता है उसके बाद जो by phase है यह भी divide होता है कुछ categories में वो कौन सी है यह जो by phase है यह divide होता है Manchester and different Manchester ठीक है तो आपने यहाँ पर देखा कि जो polar is signal वो उसकी जो categories है और फिर उनकी जो categories की जो sub categories है वो कौन कौन सी है आपको question MCQs में लाजमी आ सकता है कि NRZ stand for NRZ L stand for ठीक है और आप बताएं कि जो polar है वो कौन कौन signal में categories रखता है और उनकी sub categories कौन सी है यह भी important question बन सकता है तो आज जो हम study करेंगे वो है NRZ ठीक है हम सीखते हैं आज की इस lecture में NRZ की जो sub categories है NRZ L और NRZ I ठीक है तो आज हम यह study कर लेते हैं just इस lecture में कि जो NRZ divide होता है sub categories में signal की वो कौन कौन से हैं तो आई हम just NRZ L और NRZ I को देखते हैं next lecture में next को देखेंगे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि मैंने जो bits लिए है 01001110 है ठीक है तो first पे जो हमारा signal flow graph है तो वो हमारा NRZ L के लिए है और जो second पे है वो NRZ I के लिए है तो पहले हम देखते है NRZ L लेवल को ठीक है तो NRZ लेवल को तो यहां पे आप देखेंगे जो NRZ लेवल का जो signal है वो कैसे flow करता है कैसे flow करता है हम देख लेते हैं तो यहां पे आप देखें कि जो signal ने flow किया वो इसकी flow direction क्या है अगर bit हमारी 0 होगी तो transaction change नहीं होगी देखें अगर bit हमारी 0 है तो यह just 0 से start हुआ है और हमारी bit अगर 0 है तो इसने कोई position change नहीं की जैसे next bit 1 आई तो यह positive से negative की तरफ चला गया ठीक है यह area जो होता है यह area होता है positive area और इसको हम बोलते है 0 level area ठीक है तो आपने यहां पे देखा कि जैसे 1 bit आई तो जो signal था वो हमारा नीचे की तरफ flow कर गया तो इसी तरह जब next bit 0 आती है तो बिलकुल यह अपनी position change करता है और दुबारा फिर उपर की तरफ flow करना शुरू कर देता है यानि बात यह है कि जब भी कोई bit 0 आऊगी तो इसकी position positive होगी जब भी कोई bit 1 होगी तो इसकी position negative होगी आप यहां पर देखें जो signal है positive to negative कैसे flow कर ला है जब भी 0 यहां पर 0 bit आई तो यह positive है अब 1 आया तो यह just negative है और आगे भी positive ठीक है तो जब यह 0 bit आती है तो यह positive रहता है और जब यह 0 1 bit आती है तो यह negative हो जाता है जो nrz level का signal होता है वो इस तरह flow करता है अब आपको exam में question कैसे आएगा आपको question इस तरह आएगा कि आपको bits दी जाएंगी कुछ ठीक है और वो आपको यह बोलेंगे कि nrz level है इसका आप हमें signal graph बना के देए exam में question बहुत important question आसकता है कि bit वो खुद देंगे तो इस तरह जो है nrz l का जो हमारा signal flow duration है वो इस तरह बनती है अब हम study करते है nrz i को कि इसकी जो है signal deduction यह कैसी हो तो आप यहाँ पे देखें कि nrz i में क्या काम हो रहा है और जो signal स्टार्ट हुआ है जिरो बिट से तो इसने अपने transaction कब change करनी है वो मैं आपको बता जब भी one आएगा वो यह bit जो है जो है जो जो signal है वो अपने transaction चेंज जिरो आएगा तो उसी transaction पे रहेगा जहां पे वो है ठीक है यानि कि जब भी bit one होगी तो transaction change होगी transaction कैसे change होगी अगर वो positive पे खड़ा है तो वो negative पे चला जाएगा अगर वो negative पे खड़ा है तो वो positive पे चला जाएगा उपर क्या काम था कि उपर just positive to negative होती थी यानि 0 बिट होगी तो positive 1 बिट होगी तो negative nrzi में क्या difference है nrzi जो है वो उस वक्त अपनी negative अपनी position change करता है जब 1 आता है चाहे वो positive पे खड़ा हो चाहे वो negative पे खड़ा हो तो आप यहाँ पे देख रहे हैं यह positive पे खड़ाता ठीक है जैसे ही 1 आया तो इसने अपनी position change की है अब negative की तरफ change की है और आगे भी उस आगे इसने 0 आया तो कोई action नहीं लिया कोई transaction नहीं हुई फिर 0 आया कोई transaction नहीं हुई यानि कि इसने अपनी transaction कब change करनी है जब bit 1 आएगी चाहे वो positive पे खड़ा हो चाहे वो negative पे खड़ा हो आगे आप देखें कि 1 आ रहे है तो जैसे 1 आया इसने नीचे से transaction उपर की तरफ 1 की तरफ की है तो आज आगे भी 1 है तो फिर जैसे पिछे हुआ था यानि 0-0 आता था तो वो अपनी positive फालत में रहता था या 1 आते थे डबल, triple 1 आते थे तो यह अपनी negative फालत में रहता था तो इसी तरह जो है एन आर जी आई जो है वो वर करता है तो आप यहां पर देखें के जैसे यह 1 आया तो इसने अपनी दुबारा negative की तरफ transaction की ठीक है अब अगे न 1 आगे है तो फिर यह दुबारा positive की तरफ transaction करेगा अब आगे 0 है तो यह transaction नहीं करेगा जस्ट सीधा जाएगा यह देखें ठीक है के इसने कोई transaction नहीं की transaction कब करेगा जब 1 आएगा चाहे वो positive पे खड़ा हो चाहे वो negative पे खड़ा हो यानि आपको दोनों signal के difference में पता चल गया होगा इसी का भी इसी तरह question आ सकता है exam में कि आपको bits देंगे और बोलेंगे कि n, r, z, i का आप signal direction बना के दिखाए हैं ठीक है तो यह important question है I hope कि आपको इस lecture की समझाई होगी next video में जरूर मिलेंगे तब तक के लिए Allah